Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, अब तो जो HPPSC Shimla है, HPPSC Shimla है, इसके द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाल दी गई है। क्या निकाल दी गई है कि भाई साहब अब आप आ गई है आपकी पीजीटी की वैकेंसीज। तो अब आप में से जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे थे, अब डट जाइए पूरे तन मन धन से। आखिरकार ऐसा क्यों कह रहा हूँ? देखिए, लगभग ये आपकी चार साल के पश्चात पोस्टें देखने के लिए मिली हैं, लगभग चार साल। ये आपकी शायद 2019, 18 या 19 में लास्ट टाइम निकली थी, अब ये आपकी दो हज़ार तेईस में निकली है। ठीक है, कितना टाइम हो गया देखिए, तो लगभग चार साल हो गए हैं। अगर इस बार आपने मौका भुना दिया तो भुना दिया, नहीं तो चार साल दोबारा आपको वेट करना पड़ेगा। इसलिए जो आज का आपके समक्ष लेक्चर लेकर आया हूँ, कुछ महत्वपूर्ण बातें कहूँगा। थंबनेल से ही आपने जान लिया होगा आज का लेक्चर क्या रहने वाला है। HPPSC PGT के लिए महत्वपूर्ण बातें इसमें आपको बताऊंगा आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे तैयारी करनी है, कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा। साथ में अंत में आपको जो पीजीटी हिंदी की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन्हें कैसे तैयारी करनी है और कहाँ से तैयारी करनी है ये भी बताऊंगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो जो जो यहाँ पर हम बात करेंगे, एक तो करेंगे Exam Pattern की, दूसरा बात करेंगे सिलेबस की और कैसे तैयारी करें। इन तीन टॉपिक्स के बारे में हम तैयारी चर्चा करेंगे। बेहद देखने के लिए सिंपल टॉपिक हैं, परंतु अगर ध्यान से आप इनके ऊपर एनालाइज करेंगे तो आपको ये परीक्षा क्रैक करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। ठीक है, तो हर एक जो बातें यहाँ पर आपको कहूँगा तो ध्यान से आपने सुनना और इस पे अमल भी लाना, क्योंकि हमने खुद ये चीज़ें भोगी हुई हैं, इसलिए आपको कह रहे हैं कि आप ऐसा करिए, ऐसा मत करिए। क्योंकि अगर जो हम आपको बताने जा रहे हैं कि ऐसा मत करिए, अगर आप इससे अनुभव सीखोगे तो आपको परीक्षा को क्रैक करने में सहूलियत होगी, नहीं तो आपको और समय देना पड़ेगा, क्योंकि समय का अब अभाव भी रहता है। इसलिए ज़्यादा समय मत दीजिए, स्मार्ट स्टडी करिए। जो जो चीज़ें हमने अनुभव की है वो आपको बता रहे हैं, उन पर अमल लाइए, आपको इससे आगे सफलता मिलेगी ही मिलेगी। ठीक है, देखिए क्या आपको करना है, क्या नहीं करना है, ये भी आपको बता देते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बातें तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ, आपको क्या करना चाहिए। देखिए, अब आपने जो भी सोचा था, जैसे भी सोचा था, जिन भी रिसोर्सेज से तैयारी करने के लिए सोचा था, उनको अब आप अमल में लाइए और उनके साथ तैयारी करना शुरू कर दीजिए। चाहे वो आपकी सेल्फ तैयारी हो या फिर किसी संस्थान के साथ जुड़कर तैयारी करने का आपका कभी सपना था, उसको आप कर सकते हो।
आप ऑनलाइन तैयारी करिए या ऑफलाइन ऑफलाइन तैयारी करिए, इससे कोई महत्व मैटर ज़्यादा नहीं देता, पर आपको क्या करना है, तैयारी करते रहना है। सबसे महत्वपूर्ण बात है तैयारी करते रहना है, अब नहीं रुकना है, क्योंकि अब आपने डिले कर दिया तो आपको मुश्किल होगी ही होगी। फिर दूसरी जो महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर आपको ये रहती है कि कई बच्चे अब थोड़ा सा आश्चर्यचकित हो गए कि एकदम से पोस्टें आ गई, ठीक है, क्योंकि रोस्टर तो पहले निकाल दिया था, तो काफ़ी सारे बच्चों के काफ़ी सारे पेरेंट्स के मन में ये प्रति काफ़ी द्वंद्व था कि नहीं ये झूठ हो सकती है, इतनी पोस्टें नहीं होंगी। परंतु देखिए मैंने आपको कहा था कि ये पोस्टें होनी ही होनी है, इतनी क्यों होनी है, क्योंकि इससे पहले हम लोग तैयारी कर रहे थे असिस्टेंट प्रोफेसर की, तो असिस्टेंट प्रोफेसर में भी इसी तरह के स्टेप्स चले गए थे बोर्ड के द्वारा। तो जो बोर्ड बोर्ड के द्वारा चले गए थे, हमने अनुभव किए थे, तभी मैंने आपको कहा था देखो वही का वही हुआ। पोस्टें जो हिंदी में निकली थी 117, तो हूबहू 117 ही निकली हैं, जो फाइनल ऑफिशियल आंसर की, जो फाइनल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें इतनी ही पोस्टें हैं। तो अब आप डट जाइएगा, क्योंकि इसी तरह से आगे धीरे धीरे ये अपने स्टेप बढ़ाते रहेंगे बोर्ड वाले, तो मैं आपको अवगत भी करवाता रहूँगा इनसे। तीसरी जो यहाँ पर महत्वपूर्ण बात ये रहेगी कि अब आप लोग लाइब्रेरी जाते रहिए। अगर लाइब्रेरी जाने की आपके पास सुविधा नहीं है, आप गांव में रहते हैं, तो इस तरह से आप अपने जो समय को स्ट्रक्चर करिए कि आपको स्टडी के लिए कम से कम दिन में सात या आठ घंटे देने ही हैं। क्यों देने हैं? ये देखिए, अब यहाँ से आपका आधार बनना शुरू होगा। जब आपका आधार बनना शुरू होगा तो आपको समय देना ही पड़ेगा। ऐसा तो नहीं होगा कि मान लीजिए आपको पता चले कि दो महीने, जब परीक्षा की तिथि का पता चलता है कि अब दो महीने रहे तब आप तैयारी करेंगे। इस तरह की अगर स्ट्रेटजी आप बनाओगे ना तो आपकी परीक्षा कभी नहीं निकल सकती, क्योंकि दो महीने में कुछ नहीं होता। अगर आप आज से ही इस तैयारी में जुट जाते हैं कि आपको परीक्षा क्रैक करनी है और डेली सात से आठ घंटे देने हैं, तो वो आप दीजिए और इसी से आपका आधार बनेगा और आपको परीक्षा को क्रैक करने में सहूलियत मिलेगी। ठीक है, तीसरी बात ये होगी। चौथी बात यहाँ पर आपको ये ध्यान देनी है कि अब आपने जो भी आपके पास पुस्तकें हैं, जो भी आपने नोट्स बनाए थे, उनको ध्यान में रखकर स्टडी करनी है। ठीक है, और इसी के साथ पांचवी बात आपने ये ध्यान देनी है कि अब आपको नकारात्मक लोगों से भी दूर रहना है। काफ़ी समय से आप लोग ऐसे लोगों के संपर्क में रहे होंगे जो कुछ एक फ़ायदेमंद चीज़ें, मान लीजिए दस बातें करेंगे, दस बात में से नौ बातें तो वो हमेशा नकारात्मक ही करते हैं, सिर्फ एक बात ही फ़ायदेमंद वाली करते हैं, तो उनसे भी अपना अपने दूरी बनाकर रखनी है। क्योंकि अब देखिए फॉर्म भरे जाएंगे और परीक्षा भी नज़दीक आनी हो शुरू हो जाएगी।
अगर कुछ एक बातें उन्होंने आपको ऐसी कह दी कि आपसे ये परीक्षा नहीं होगी, क्योंकि मेरे कुछ ऐसे परिचित मित्र थे, वो दो साल से परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, चार साल से कर रहे थे, अभी तक उनसे ये नहीं निकला है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं छोटे छोटे बिंदु होते हैं जो आपको अपने पेपर से या फिर अपने लक्ष्य से दूर करने की ओर अग्रसर होते हैं। ऐसे लोगों के संपर्क में नहीं रहना है। जो भी आपको पॉजिटिव करे, जो भी आपको महत्वपूर्ण जानकारी दे, उन लोगों के संपर्क में रहना है। हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से दूरी ही बनाएँ, ठीक है। अपने माता पिता के साथ रहिए, अपने भाइयों के साथ रहिए, प्रकृति के साथ रहिए, जो आपका आराध्य देवता है उसके संपर्क में रहिए। आपको कैसे कामयाबी नहीं मिलती है मुझसे पूछिए, आपको कामयाबी मिलकर ही रहेगी। तो इस तरह के स्टेप्स भी काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। बाकी देखिए छठी जो महत्वपूर्ण बात यहाँ पर है, तो छठी क्या है? छठी इस प्रकार से है कि आप लोगों में से बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं, बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं, बहुत से ऐसे एस्पिरेंट हैं जो या फिर कोई प्राइवेट जॉब करते हैं या फिर दूसरी जॉब करते हैं या फिर शादीशुदा हो चुके हैं और उनका लक्ष्य है, उनका सपना है कि वो पीजीटी की तैयारी करें, ठीक है। अब उनके मन में दुविधा है कि वो कैसे करें। तो इसके लिए सबसे अच्छी बात मैं आपको कहूँ, आपको देखिएगा समय निकालना है। आपको देखना है कि कब आपके पास समय है। उस समय को पहले तो आपने किसी पेज पर निर्धारित करके नोट करना है। फिर जब भी चाहे आपके पास सुबह थोड़ा टाइम हो, दोपहर को थोड़ा टाइम हो और शाम को थोड़ा टाइम हो, इस तरह से आपने टाइम डिवाइडेड करना है। ज़्यादातर जो मैं बात कर रहा हूँ ये हाउस वाइफ के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि वो तैयारी करने के लिए जुटी हुई हैं और समय का थोड़ा उनके पास अभाव भी है। इसको ध्यान में रखकर मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ। देखिए सुबह भी आपको थोड़ा सा टाइम देना ही पड़ेगा किसी भी तरह से, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आपके पास पूरा दिन ही टाइम है, ठीक है। जो ये टाइम टेबल बता रहा हूँ सिर्फ हाउस वाइफ के लिए नहीं, जो जॉब करते हैं उनके लिए भी बता रहा हूँ। और ज़रूरी नहीं है कि यही टाइम टेबल आप फॉलो करो, मैं अपने आधार पर बता रहा हूँ और आप, आप अपने आधार पर इसको फॉलो कर सकते हैं। अब आपको सुबह भी टाइम निकालना ही पड़ेगा। मान लीजिए अब आप उठने का समय रखिए लगभग पाँच बजे के आसपास, पाँच से सात बजे तक आप टाइम निकाल सकते हो, लगभग दो घंटे आपके इस समय निकलते हैं। फिर दोपहर में भी ऐसे हाउस वाइफ्स होती हैं जिनके पास काफ़ी समय होता है तैयारी करने के लिए। दोपहर में भी आप किसी तरह से दो घंटे का टाइम निकाल सकते हो, ये भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। और फिर देखिए शाम के समय भी आप अपना टाइम निकाल सकते हो, चाहे जॉब करने वाले बंदे हो या फिर हाउस वाइफ हो। जॉब करने वाले देखिए पाँच छः बजे आपको छुट्टी हो जाती है, तो सात बजे से आप नौ बजे तक टाइम निकाल सकते हैं। सात आठ नौ, लगभग तीन घंटे यहाँ पर आपके जॉब वालों के निकल जाते हैं। अगर हाउस वाइफ हो तो उनको थोड़ा घर का काम करना पड़ता है, तो आप कैसे टाइम निकाल सकती हैं? तो आपको क्या करना है, जल्दी जल्दी खाना बनाइए, जल्दी जल्दी खाना खिलाइए और जल्दी खुद भी खाना खाइएगा। और आप मेरे ख्याल से आठ बजे से नौ बजे तक आप फ्री हो जाएंगे। नौ से ग्यारह बजे तक आप टाइम दे सकती हैं, तो दो घंटे यहाँ पर आपके निकल जाते हैं। तो देखिए बड़ा बड़ा मैंने समय निकाला है आप लोगों के लिए, तो दो चार छः छः घंटे आपके पास इस तरह से निकल ही जाते हैं। बाकी जो पुरुष होते हैं वो भी इसमें इसी तरह से निकाल सकते हैं। आपके पास भी लगभग छः सात घंटे का समय इस तरह से निकल जाता है। तो ये तो मैंने अपनी तरफ से ऊपरी स्तर पे बातें की हैं, आप लोगों को स्वयं पता है कब आप टाइम निकाल सकते हो, कैसे टाइम निकाल सकते हो। पर अपना शेड्यूल स्थापित करिए, लिख कर इसे रखिएगा, किसी बोर्ड में या दीवार में चिपका कर रखिएगा। इस तरह से आपने तैयारी करनी है। ये ये आपके पूरे पैंतरे होंगे और अब अपने औजार को आप तैयार करिएगा, उसमें धार दीजिएगा। अब आपको धार देने की ज़रूरत है। जो मैंने बातें कही ना, इससे प्रेशराइज नहीं होना है। हाँ, ये भी देखिए प्रेशराइज लोग हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? सोचते हैं कि एकदम से पोस्टें निकल गई, अब कैसे तैयारी करेंगे, क्या इसका आधार रहेगा, किस तरह से तैयारी करेंगे, अभी तक हमारी तैयारी नहीं थी, एकदम से पोस्टें निकल गई। तो इन चीज़ों से आपने टेंशन नहीं लेनी है। एक ना एक दिन तो ये पोस्टें निकल नहीं थी, तो अब निकल गई, तो अब आपको इन चीज़ों को साइड में हटाकर अपने पूरे सिलेबस पर फोकस करना है, अपने पूरे जो स्ट्रेटेजी है उस पर फोकस करना है। सबसे पहले आपको अपना टाइम टेबल बनाना ही होगा। किसी भी आधार पर आप सभी अपना टाइम टेबल बताइए, बनाइएगा। जब तक आप टाइम टेबल नहीं बनाएंगे तब तक आपको एक लक्ष्य और एक समय पता नहीं चलेगा कब आपने क्या और कैसे पढ़ना है। ये रही बातें कुछ एक महत्वपूर्ण जो मैंने आपके साथ डिस्कस करी। बाकी जो अब इसके अलावा भी आपके कोई डाउट्स रहते हैं तो आप बेझिझक बताइएगा, मैं आपके लिए वीडियोस लाने के लिए तैयार हूँ। अच्छा लगता है मुझे कि आप लोगों को गाइड करूँ और आप लोगों को सफलता मिले, क्योंकि हमारा ये जो परिवार है इसमें एक भी सदस्य का कोई पेपर निकल जाए ना, कि इतनी खुशी होती है पूरे परिवार को। इसी तरह से मैं चाहता हूँ कि आप लोग सफलता को प्राप्त करें और जो आपके सपने हैं वो पूरे हों। ठीक है, ये जो मैं बातें कहता हूँ आपको। फिर इसी के साथ देखिए यहाँ पर इसको हटा देते हैं सारे को, ये हमने हटा दिया। अब क्या बातें हैं हमारी, बातें अब हमारी ये है कि बहुत से अदर स्टेट्स के कैंडिडेट मुझसे संपर्क कर रहे हैं, क्या वो इस फॉर्म को भर सकते हैं या नहीं, क्या क्या शर्तें इसकी है। देखिए, अगर अदर स्टेट में कोई हिमाचल का बंदा जिसने दसवीं या बारहवीं यहाँ से पेपर निकाल कर अदर स्टेट में जाकर कोई प्राइवेट या सरकारी जॉब कर रहा है और उसका मन ये पीजीटी के फॉर्म को भरने का है, तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकता है, भर सकता है वो इसको। ठीक है। दूसरा जो कौन सा भर सकता है, हिमाचल के ही कुछ लोग ऐसे हैं जो बाहर रह रहे हैं दूसरे स्टेट्स में और उनके पास बेशक उनकी जो दसवीं है हिमाचल से नहीं हुई है, ना ही हिमाचल के बोर्ड से हुई है, परंतु उनके पास हिमाचली बोनोफाइड है, तो वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। जिनके पास ये दो चीज़ें हैं तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, बाकी अदर स्टेट वाले इसको नहीं फिल कर सकते। ये यहाँ पर आपको आपका जो जवाब था वो मिल गया है।
फिर देखिए सबसे ध्यान देने योग्य ये बात है कि पीजीटी की पोस्टें तो अब यहाँ पर निकल गई। थोड़ा सा मेरा वॉल्यूम स्लो होगा क्योंकि थोड़ा सा गला बैठा हुआ है, वॉल्यूम को बढ़ाकर देखिएगा, वॉल्यूम की शिकायत ज़्यादा मत करिएगा क्योंकि ईयर ईयरफोन लगाकर भी आप इसे सुन सकते हो। तो पीजीटी की सीट्स तो अब निकल गई हैं, तो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है। अब देखिए भाई साहब यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है, इसको ध्यान में रखना है। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है, ऐसा नहीं है आप लोग पहले एल टी टेट की परीक्षा दी होगी आप लोगों ने, एल टी कमीशन की भी परीक्षा दी होगी आप लोगों ने, वहाँ पर आपको ये चीज़ फेस करने के लिए नहीं मिलती थी, परंतु यहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिलेगी कि नेगेटिव मार्किंग है। इसको ध्यान में रखकर ही आपने तैयारी करनी है, इसको ध्यान में रखकर ही आपने परीक्षा देनी है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस करी, तो इसको आप लोगों ने अवश्य आराम से सुनना है, जब भी समय मिले सुनते रहना है इन वीडियोस को, क्योंकि इस तरह के आपको तथ्य बहुत कम लोग देते हैं। मैं चाहता था कि आप लोगों को दूं, इसलिए आपको ये तथ्य दे रहा हूं। इसके पश्चात जो नेक्स्ट हमारा वीडियो है इसमें हम बताएंगे आपको Exam पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, कैसे तैयारी करें, ठीक है। फिर आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को यहाँ पर अवगत करवा देता हूँ, जो भी आप में से ऐसे कैंडिडेट हैं वो HP PGT Hindi या फिर एचपी स्कूल लेक्चरार हिंदी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो वो हमारी टीम के साथ जुड़कर अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं, क्योंकि हमारी टीम के द्वारा HP PGT Hindi के लिए कोर्स लॉन्च कर दिया गया है। संपूर्ण हिंदी और हिंदी साहित्य हमारी टीम के द्वारा वहाँ पर कवर करवाया जाएगा, आपको इधर उधर भटकने की तो आवश्यकता ही नहीं होगी, ठीक है। तो अगर जुड़ना चाहते तो आप बेझिझक हम पे हमें संपर्क कर सकते हो eight two one nine three पर, one two one two nine, eight two one nine three one two one two nine, ये हमारा WhatsApp नंबर है, इस पर आप WhatsApp करिए। आपकी जो भी क्वेरी रहेगी उसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर कोर्स लेना चाहते तो आप लोग ले सकते हो, आपको यहाँ पर जुड़कर अवश्य सफलता मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। बाकी देखिए जो ये चीज़ें आपको बताई इनको ध्यान रखिएगा, आगे आगे प्ले होगी दूसरी वीडियो, उसको भी आप देखिएगा, आपको यहाँ से अवश्य सफलता प्राप्त होगी। जो चीज़ें आपने अमल में लाई होंगी तभी, अगर अमल में इन चीज़ों को नहीं लाएंगे तो आपको मुश्किल हो सकती है, ठीक है। इसके पश्चात दूसरी वीडियो प्ले होगी, उसको भी 2023 Exam पैटर्न के ऊपर काफ़ी सारे बच्चों के इस पर संदेह है कि कैसे एग्ज़ाम होंगे, क्या पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा, किस तरह से वो तैयारी करेंगे, कई तरह के डाउट्स हैं। जो ज़्यादा यहाँ पर आपको अपडेट तो नहीं दूंगा, जो जो महत्वपूर्ण मुझे लगता है, जो आपके क्वेरीज रहते हैं उन्हीं को आधार में रखकर आज की वीडियो को लाया हूँ। किस तरह की स्ट्रेटजी को अपनाकर आपको अपनी तैयारी करनी है, ठीक है। बाकी जो वीडियो के पश्चात भी आपके कोई डाउट रहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हो बेझिझक। चलिए देख लेते हैं आगे सिलेबस। अगर हम चलिए सिलेबस तो हम बाद में देखेंगे, पहले Exam पैटर्न को देखते हैं। बहुत से बच्चों का ये बहुत ज़्यादा संदेह है कि Exam पैटर्न कैसा रहने वाला है, क्या यहाँ पर दो पेपर होंगे, जैसा कि बोला गया था कि क्लास थ्री की जॉब के लिए दो पेपर होंगे।
सबसे मेन बात दोस्तों यहाँ पर यह है कि चाहे आपके दो पेपर हों या एक पेपर हो, आपको इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। क्यों नहीं फ़र्क पड़ना चाहिए? देखिएगा, आप लोग जब भी इससे पहले एग्ज़ाम देते थे पीजीटी का तो उसमें रहता था 80 और 20 का रेशो। जो 80 रहता था आपके मेन सब्जेक्ट का रहता था और जो 20 रहता था ये रहता था आपके जीके का। इसी तरह से आपको दोनों चीज़ों की तैयारी करनी ही पड़ती थी, पेपर एक की भी और पेपर दो की भी। मान लीजिए ऐसा हो भी जाता है कि आपके दो पेपर होंगे तो इससे आपको मेरे ख्याल से कोई नुकसान नहीं होने वाला, क्योंकि जीके इत्यादि तो आप पहले से भी पढ़ रहे थे ना, क्या ही फ़र्क है इससे, आपको कुछ नुकसान नहीं होने वाला है। जैसे अब बोल रहे हैं कि जो पेपर एक होगा इसमें आपको जीके देखने के लिए मिलेगा, इंडिया जीके, HP GK, India GK हो गया, एचपी जीके हो गया, ये दोनों आपकी थर्टी थर्टी नंबर की आएगी, ठीक है। उसके पश्चात आपको बीस नंबर की हिंदी ग्रामर आएगा और बीस नंबर का इंग्लिश ग्रामर आएगा। जो हिंदी वाले स्टूडेंट है इनको तो यहाँ से ज़्यादा फ़ायदा देखने के लिए मिलेगा। क्यों क्यों मिलेगा? क्योंकि देखिए हिंदी ग्रामर है, हिंदी वालों का हिंदी ग्रामर तो अच्छा पहले से ही होता है ना, आपको तो नेचुरली सी बात है यहाँ से अवश्य लाभ मिलेगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। रही जो बात एच पी जी के, इंडिया जी के, पहले से भी आपको पढ़ना पड़ता था और अब भी आपको पढ़ना ही पड़ेगा, नॉर्मल सी बात है। जो मेन दिक्कत हो सकती है थोड़ी पूरी वो होगी इंग्लिश ग्रामर के बीस नंबर से। बाकी मान लीजिए यहाँ पर आपको जो फर्स्ट पेपर होता है ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पर ओनली पास मार्किंग लानी है। जैसे भी आप ले आएँ, जितने भी आपने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं तो आप कर सकते हैं। और इसके लिए जो पैंतीस मार्क्स मार्क्स की बात की है पास होने के लिए, आप इजीली ला सकते हो। एच पी जी के देखिए तीस नंबर का है, इंडिया जी के तीस नंबर का है, ठीक है। जी के प्लस करंट अफेयर है दोनों का। इनमें से अगर आप बीस बीस नंबर भी ले आते हो तो चालीस नंबर तो नॉर्मली से यहाँ से बन जाते हैं। बीस नंबर के पास आपकी यहाँ पर ग्रामर बच गया हिंदी का। ना बोल के मुझे लगता है पंद्रह से अठारह तक ना बोल ना बोल के बच्चे हिंदी ग्रामर में नंबर ले ही आएंगे, ठीक, कितने क्वेश्चन कर ही लेंगे। तो हिंदी वालों को तो कोई डरने की कोई बात नहीं है। बाकी अदर सब्जेक्ट की बात करें तो उन्हें भी ये चीज़ें नॉर्मली आ जाती है। जैसे इंग्लिश ग्रामर बाकी सब्जेक्ट्स के बच्चों का काफ़ी अच्छा होता है, जीके भी होता है अच्छा, तो घबराने की कोई दिक्कत नहीं। आपको जो भी फोकस करना है अपने सब्जेक्ट की तरफ करना है, क्योंकि आपका सब्जेक्ट ही एक ऐसी चीज़ है आपका जो बेड़ा पार करवा सकता है। फर्स्ट पेपर में आप नॉर्मली थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए, पैंतीस नंबर ही तो लाने हैं आपने, क्या ही बड़ा पहाड़ नहीं है दोस्तों, ये घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। चाहे दो पेपर होंगे चाहे एक पेपर होंगे, कोई मैटर नहीं करता ये। आप लोग जब तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये नहीं देखना है कि पेपर आपके एक हो रहे हैं या दो हो रहे हैं, बस अपनी स्टडी पर अच्छे से फोकस करना है।
जो चीज़ें आपको करनी है उसको निरंतर पढ़ते रहिए। अगर ऐसे ही सोचेंगे दो पेपर होंगे या एक पेपर होंगे तो आपका ज़्यादा टाइम तो ये सोचने में ही ज़ाया हो जाएगा। क्या पढ़ोगे आप लोग, कुछ नहीं पढ़ पाओगे, यही सोचते रहोगे। इसलिए जब भी तैयारी कर रहे हो कुछ मत सोचिए, अपने पाठ्यक्रम को निर्धारित करिए कि ये पढ़ना है, ऐसे पढ़ना है। बाकी ये नहीं सोचना है कि दो पेपर होंगे या एक पेपर होंगे, इससे अपने टाइम को ज़ाया मत करना, ठीक है। एच पी जी के नॉर्मली हर एक परीक्षा के लिए पढ़ना पड़ता है, चाहे आप कॉलेज कैडर की बात करें, चाहे आप पीजीटी की बात करें, चाहे एलटी की बात करें या टीजीटी की बात करें, सब जगह एचपीजी के आता ही है। नॉर्मल सी बात है, पढ़ते रहिए, फ़ायदा ही होगा। इंडिया जी के भी पढ़ना पड़ता है। यहाँ से दो चीज़ें नहीं हो सकती है अदर सब्जेक्ट वालों के लिए, इंग्लिश ग्रामर और हिंदी ग्रामर। बाकी हिंदी वालों के लिए तो हिंदी ग्रामर पहले से ही लगा हुआ है, आप लोगों को यहाँ पर फ़ायदा अवश्य होगा हिंदी वालों के लिए अगर बात करूँ तो। तो इसके पश्चात भी आपको Exam पैटर्न से संबंधित कोई डाउट रहते हैं तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। फिर चलते हैं सिलेबस की तरफ। देखिए, अगर हम H P P S C, H P P S C Shimla की बात करें, क्योंकि जो पीजीटी जैसी परीक्षा है ये ही कंडक्ट करवाता है H P P S C Shimla. इनका अभी तक जो सिलेबस की बात करें, पूर्णतः इन्होंने ऐसा तो नहीं बताया है कि किस पोर्शन से कितने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। हाँ, ये ज़रूर बताया गया है इनके जो साइट में कोई सिलेबस मिलते हैं, चाहे हिंदी की अगर हम बात करें तो ये 80 और 20 का रेशो रखकर बताते हैं। 80 और 20 का कैसे रेशो, जो 80 का है ये आता है सब्जेक्ट से, 80 का सब्जेक्ट से रहेगा, और जो 20 का ये किससे रह, रहता है, ये जीके से रहता है। जैसे कि पहले जो शुरुआत में जब पीजीटी की परीक्षा हुई थी तो उस समय ऐसा भी था 85 का सिलेबस, 85 का, 85 का सिलेबस था और 15 नंबर की इन्होंने डॉक्यूमेंटेशन रखी थी, ठीक है। फिर इस बार उन्होंने चेंज कर दिया है दोबारा से कि भाई हम 100 का रखेंगे, ऐसा कुछ बोल रहे थे, क्योंकि अब तो डॉक्यूमेंटेशन ख़त्म कर दी गई है, ठीक है। तो नॉर्मली जो चल के जो हम ये सोच सकते हैं, जिस आधार पर हम तैयारी कर सकते हैं, वो होगा 100 नंबर्स का, 100 नंबर का या फिर 100 क्वेश्चन का। इसमें 80 के तो आपसे पूछे जाएंगे, चाहे बात करें हिंदी की, 80 नंबर की हिंदी के क्वेश्चन यहाँ से सीधे पूछे जाएंगे, चाहे वो साहित्य होगा चाहे ग्रामर होगा, जो मर्जी। फिर 20 की बात करेंगे तो ये जीके रहता है, ये इनके सिलेबस में मेंशन होता है। अलग से ये नहीं बताते कि हिंदी साहित्य है इसके आदिकाल से कितने प्रश्न बनेंगे, या फिर भक्ति काल से कितने प्रश्न बनेंगे, या फिर भक्ति काल के कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, ये कुछ नहीं बताते इनकी साइट में जो सिलेबस होता है ना। नॉर्मली से ये बताते हैं कि 80 और 20 का रेशो है। इसके लिए आपको पूरा हिंदी साहित्य पढ़ना पड़ता है, चाहे आप कोई भी बुक क्यों ना पढ़े, चाहे आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक पढ़ लीजिए, चाहे आप पांडे बंधु की पुस्तक पढ़िए, चाहे उपकार पब्लिकेशन की पुस्तकें पढ़िए, तो इन पर ये अपने अपने आधार रखते हैं, अपने अपने तर्क देते हैं। इसलिए आपको ज़्यादा हेर फेर में नहीं पढ़ना है। कोई भी पुस्तक लीजिए, ढंग से उसको पढ़ते रहिए, शुरू से लेकर अंत तक, ठीक है। भाषा से लेकर काव्यशास्त्र तक ढंग से उसको पढ़िएगा। और जीके के लिए भी मैंने पीछे आपको बता दिया अभी कैसे पढ़ना है, ज़्यादा सोचने विचारने नहीं बैठना है, क्योंकि समय कब व्यतीत हो जाता है ये आपको पता ही नहीं चलता है।
बाकी ये तो रही हमारी Exam Pattern और सिलेबस के ऊपर वीडियो। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको पुस्तकों के बारे में भी जानकारी चाहिए, क्योंकि इससे पहले भी मैंने पीजीटी की पुस्तकों के बारे में आपको एक वीडियो बनाकर दी थी, फिर भी आप लोग चाहते हैं कि नई वीडियो चाहिए आपको, तो कमेंट करिएगा। कमेंट के आधार पर मैं निश्चय करूंगा कि वीडियो बनानी है नहीं। तो जितनी ज़्यादा संख्या बच्चों की होगी, पुस्तकों के लिए भी आपको गाइड के लिए एक वीडियो चाहिए तो मैं ज़रूर बनाऊंगा, आपके कमेंट पर ये निर्धारित रहेगा। बाकी वीडियो को समाप्त करने से पहले आपको फिर से जानकारी दे देता हूँ, जो H P P G T, H P P G T Hindi वाले हैं, आप लोगों के लिए दोस्तों हमारी टीम के द्वारा कोर्स लॉन्च कर दिया गया है। आप में से कोई भी ऐसे इंटरेस्टेड कैंडिडेट होंगे जो HP PGT Hindi की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हो और अच्छे से आप हमारी टीम के द्वारा जो कोर्स लॉन्च कर दिए गए हैं उनमें जुड़कर अपनी तैयारी कर सकते हो। जुड़ने के लिए आपको नंबर बता देता हूँ, eight two one nine three one two one two nine, ये हमारा WhatsApp नंबर है, इस पर आप WhatsApp कर सकते हो और जो HP PGT Hindi का कोर्स है इसकी सारी डिटेल प्राप्त कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।